नमस्कार, जय हिंद, जय भारत दोस्तों। आज हम ऐसा खुलासा करने वाले हैं जो चुनाव से पहले अपने आप में बहुत बड़ा घोटाला कहो, स्कैम कहो, या फिर एक तरीके से पैसों को इधर से उधर किया गया। किस तरीके से, ये हम सिलसिलेवार तरीके से बात करेंगे, लेकिन आज ये चीजें मैं आपको नहीं बताने वाला हूं। ये बताने के लिए हमारे साथ एक गेस्ट मौजूद हैं। गेस्ट के बारे में मैं बताऊं उससे पहले वीडियो ऑन नहीं कर सकते, लेकिन वो मैं उनकी डिटेल बता देता हूं। पत्रकार रहे हैं महाराष्ट्र में 30 साल से, क्राइम रिपोर्टर रहे हैं, तो इनको सारी जानकारी है कि किस तरीके से कहां से क्या चीजें निकलवानी है और कौन-कौन लोग किन-किन चीजों में इन्वॉल्व हैं। तो मैं आप लोगों से निवेदन यही करूंगा कि इस वीडियो को आप जितना ज्यादा हो सके वो शेयर जरूर करें, क्योंकि ये अपने आप में बहुत बड़ा खुलासा है। न्यूज टीवी चैनल्स कोई भी इन चीजों को पिक नहीं करता है, तो हम चाहते हैं कि जब ये चीजें वायरल हो, सब लोगों तक पहुंचे, तो मीडिया को भी मजबूर होना पड़े कि ये चीजें वो भी दिखाएं और जो लोग इसके पीछे शामिल हैं, इस पूरे कांड के पीछे, उनको सजा मिलनी चाहिए। तो मैं यहाँ पे जोड़ लेता हूं, हमारे साथ है, इन नाम मैं इंट्रोड्यूस कर देता हूं, तारक है इनका नाम, अकेला के नाम से आप, आप लोग जानते होंगे, जिन लोगों ने भी इनकी वेबसाइट पे जो गए होंगे, A B I net dot O R G करके इनकी वेबसाइट है, जहां पर आप लोगों ने और भी कई चीजें देखी होंगी, जिससे gyaneshwar singh, shahrukh khan और भी कई लोगों से रिलेटेड जानकारियां आपको वहां पे मिल जाएंगी। तो तारक भाई, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद सर।
तारक भाई, मैं आपसे जानना चाहूंगा, स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं कि जो ये हम खुलासा इसके ऊपर बात करने वाले हैं वो कहां से शुरू होता है, डेट से आप शुरू करें और सिलसिलेवार तरीके से प्लीज दर्शकों को जरा बताएं।
संदीप जी, एक कहानी शुरू होती है जब समीर वानखेड़े जी ने आर्यन खान को कॉर्डेलिया क्रूज पर जाते समय अरेस्ट किया था ड्रग्स के साथ। मैं शुरू से ही इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टर रहा हूं। मैं, मैंने ही सबसे पहले ब्रेक किया था ये सोशल मीडिया पर कि आर्यन खान अरेस्ट हुआ है ड्रग्स के साथ।
अच्छा।
सबसे पहले सोशल मीडिया पर मैंने ही ब्रेक किया था।
मेरी नज़र उस पूरे केस पर थी और अचानक एक दिन ऐसा बदलाव आया कि gyaneshwar singh ने जो आईपीएस हैं और एनसीबी के चीफ थे, डीडीजी हैं, उन्होंने पूरा केस अपने हाथ में ले लिया, खुद इन्वेस्टिगेटिव ऑफिसर बन गए, खुद ही ऐसा फैसला सुना दिया कि समीर वानखेड़े ने इसमें पैसा खाया है और उनकी वजह से जो उन्होंने रिपोर्ट दी है कोर्ट में, उसकी वजह से आर्यन खान छूट गया, 22 दिन रहने के बाद जेल से छूट गया। तभी मेरे दिमाग में आया कि कुछ तो गड़बड़ है, क्योंकि शुरुआत में gyaneshwar singh गाइड कर रहे थे समीर वानखेड़े को कि तुम ऐसा केस बनाओ कि ये काफी दिन तक जेल में रहे आर्यन खान। फिर अचानक टर्न हो गए। फिर मुझे बीच में ये भी इंफॉर्मेशन मिली कि gyaneshwar singh ने चार्जशीट ही बदल दी है, चार्जशीट के कंटेंट्स बदल दिए हैं। तभी मैं इस केस को लेकर सीरियस हो गया और मैं बताऊं आपको कि मैंने कभी भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की रिपोर्टिंग नहीं की है, कभी प्रेस नोट की रिपोर्टिंग नहीं की है। मैं हमेशा पर्दे के पीछे या आगे जो भी होता है वही उसी पर नज़र रखता हूं। तो मैंने gyaneshwar singh और दूसरे जो एनसीबी ऑफिसर हैं संजय कुमार सिंह की गतिविधियों पर नज़र रखना शुरू किया, उनकी डिटेल निकालनी शुरू की। तभी मुझे इस बीच मालूम पड़ा कि 3 मार्च 2023 को एक high level drug disposal committee बनाई जाती है, जब जो सीज किए जाते हैं ड्रग्स उसको डिस्पोज करने के लिए। और उस दिन यानी 3 मार्च 2023 को 3 जगह पर जम्मू कश्मीर, लखनऊ और दिल्ली में ये प्रक्रिया हुई थी ड्रग्स को डिस्पोज करने की।
अच्छा, मैं एक बार यहाँ पे दर्शकों को थोड़ा बता दूँ यहाँ पे, तो जो भी आप लोग खबरें देखते हैं कि वहाँ से इतनी ड्रग्स पकड़ी गई, इतनी ड्रग्स पकड़ी गई, इतनी ड्रग्स पकड़ी गई, कुछ लोग सोचते हैं कि उस ड्रग्स का होता क्या है, तो उसी के बारे में बता रहे हैं कि वो डिस्पोज करनी होती है और वो डिस्पोज कैसे करनी होती है और वो डिस्पोज हुई या नहीं हुई उसके बारे में अभी, अ, बता रहे हैं अकेला जी। बोलिए जी।
जो, अ, जब डिस्पोज किया जाता है तो उस समय उस कमेटी का चेयरपर्सन जो होता है, चीफ जो होता है, वो फिजिकल प्रेजेंट रहना चाहिए उसको। जैसे gyaneshwar singh एनसीबी के चीफ थे तो उनका अटेंडेंस, उनका प्रेजेंटेशन वहां जरूरी था।
मतलब इसमें गड़बड़ यह है कि उस दिन जम्मू कश्मीर, लखनऊ और दिल्ली में तीन जगह जो है डिस्पोजल हुआ ड्रग्स। बाद में मालूम पड़ा कि इन तीनों जगह में से gyaneshwar singh किसी भी जगह पर नहीं गए, खुद नहीं गए, लेकिन ऑन पेपर उनके तीनों जगह हाजिर होने के, के सिग्नेचर हैं। ये इतना सीरियस मैटर होता है, जब डिस्पोजल होता है तो बड़ा सीरियस मैटर होता है, क्योंकि जो चीफ होता है, जो चेयरपर्सन होता है, वो जो सीज किया हु-, हुआ होता ड्रग्स होता है, उसको पहले चेक करता है,
हम्म। हम्म।
उसका सील चेक किया जाता है कि पहले से खुला तो नहीं है,
हम्म।
फिर खोला जाता है, फिर वजन किया जाता है, वजन करने के बाद उसको खोला जाता है, फिर डिस्पोजल किया जाता है उसको। इतना सीरियस मैटर है। और इसमें सीरियस मैटर ये भी है कि जो हमारे माननीय गृह मंत्री हैं Amit Shah जी,
हम्म।
आजकल वो खुद ऐसे केस को मॉनिटर कर रहे हैं पूरे देश में, जहां से भी ड्रग्स बरामद हो रहे हैं उनके ही निर्देश पर, उनके ही आदेश पर बड़े पैमाने पर बरामद किए जा रहे हैं। तो ऐसे केस में, ऐसे मामले में उनकी नज़र खुद इस ऐसे मैटर पे रहती है। और gyaneshwar singh इसमें मस्ती कर रहे थे।
ओके।
और बड़ी बात यह भी बताता हूं कि मैंने कल खबर लगाई थी कि जो high level drug disposal committee हुई थी जम्मू कश्मीर, लखनऊ, दिल्ली में, कल मुझे डिपार्टमेंट से ही मालूम पड़ा कि ये तीन ही जगह नहीं, चार जगह हुई थी।
हम्म।
इंदौर में भी हुई थी सेम डे, 3 मार्च 2023 को। तो चार जगह वो कैसे प्रेजेंट थे एक ही जगह पर?
ओके।
इसमें या तो उनके सिग्नेचर फर्जी हैं, किसी ऑफिसर ने बना लिए हैं, या तो उन्होंने खुद बनाए हैं। अगर उनके सिग्नेचर फर्जी हैं तो ड्रग्स कहाँ गए? या ड्रग्स का बहुत बड़ा घोटाला है, ड्रग्स इन लोगों ने बेच लिया होगा, कम से कम 3000 किलो ड्रग्स का मैटर है।
3000 किलो ड्रग्स, यानी कि जब डिस्पोजल होना था 4 जगह पे एक ही दिन पे डिस्पोजल होना था, और वहां पे जो चीफ होता है, जो मेन अधिकारी होता है, उसका वहां होना जरूरी होता है, क्योंकि वो चेक करते हैं कि कहीं इसमें चेंज करके नमक तो नहीं डाल दिया, पाउडर तो नहीं डाल दिया, और उसको साइड में लगा के कहीं बेच तो नहीं गया।
जी।
इसलिए जो मेन कंसर्निंग ऑफिसर होता है वो वहां पे होता है और वो बटन दबाता है या जो भी करता है, तब वहां पे उसकी आँखों के सामने उनको, अ, जला देते हैं, जो भी कर देते हैं, वो होना चाहिए। और अगर वो नहीं होता है तो इसका मतलब उसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ी है, राइट?
यस।
राइट।
ये बहुत बड़ा घोटाला है, देश के सामने आना चाहिए, ड्रग्स का मैटर है। एक बात और मालूम पड़ी कि gyaneshwar singh ऐसे मामलों में हैबिचुअल हैं। ऐस, ऐसी ही एक मीटिंग जिसको एनकॉर्ड बोला जाता है, एनकॉर्ड, वो गुवाहाटी में हुई थी।
हुँ।
गुवाहाटी में नहीं गए थे, फिर भी उस मीटिंग के मिनट्स पे उनके, उनके सिग्नेचर हैं।
अच्छा। ओके।
तो इसका मतलब है कि गड़बड़ तो है कुछ बहुत। एक आईपीएस ऑफिसर और जो भी एनसीबी का चीफ है ऐसी हरकत करता है तो ये बहुत गंभीर समस्या है देश के लिए।
हुँ। अच्छा, यहाँ पे मैं एक चीज़ और आपसे अभी पूछना चाहूँगा। एक तो ये आपने एक चीज़ का और खुलासा किया था gyaneshwar singh से जुड़ा हुआ भी। यहाँ पे तो आपने बताया कि किस तरीके से 3000 करोड़ की ड्रग्स वो जलाई भी गई है या नहीं भी गई है, इसका कह नहीं सकते क्योंकि मेन कंसर्निंग ऑफिसर जो gyaneshwar singh डीडीजी हैं, जिसके ऊपर इल्जाम लगाया था समीर वानखेड़े ने कि आर्यन खान को क्लीन चिट देने में इनका हाथ था और बाद में समीर वानखेड़े को भी उनकी रिश्तेदारों को, फ्रेंड्स को, फैमिली को टॉर्चर किया गया था एससीटी के नाम पे, खुद ही गवाह बन गया था और खुद ही सब कर लिया था। अब gyaneshwar singh के ऊपर आपने एक और पोस्ट किया था और उसमें आपने डिटेल में लिखा था कि gyaneshwar singh सरकार के काम से जब गुजरात गया हुआ था, वहाँ पर वो एक कॉल गर्ल के साथ 3 रातें गुजारी थी।
जी।
इसमें क्या सच्चाई है और प्लीज ये चीजें हमें बताइए, क्या थी उसके पीछे की सच्चाई?
जी। सच्चाई तो इसमें शत प्रतिशत है। मैंने बहुत डीपली इसमें जो है, अ, जांच की है, इंफॉर्मेशन निकाले हैं। 27 फरवरी से 1 मार्च तक gyaneshwar singh Gujarat के आईटीसी नर्मदा होटल में ठहरे थे। उस होटल में जो पहला कमरा था उन्होंने अपने नाम बुक किया, लेकिन उसी कमरे से कनेक्टेड कमरा, उसी से जुड़ा हुआ कमरा उन्होंने अपने एक इंस्पेक्टर के नाम, अ, बुक किया, जो इंस्पेक्टर वहीं पोस्टेड था गुजरात में ही। उसी दिन 27 फरवरी को ही मुंबई से एक call girl Parmita Bhowmik flight से गई, उसको इंस्पेक्टर ने रिसीव किया एयरपोर्ट पर और कमरे में ले जाके छोड़ा। 3 रात वहाँ रही। फिर 3 मार्च को, एक मार्च को, सॉरी, 1 मार्च को परमिता भौमिक को उस इंस्पेक्टर ने एयरपोर्ट पर ड्रॉप किया।
अब सवाल यह है कि परमिता भौमिक फ्लाइट से गई, उसका आन, गई आई, आने जाने का भाड़ा और तीन रात का उसका चार्ज किसने दिया? जिस कमरे में जो दूसरा कमरा है और जिसको बुक किया था gyaneshwar singh ने इंस्पेक्टर के नाम, उस इंस्पेक्टर ने अपने जी पे, गूगल पे के जरिए उसको पे किया। बाद में gyaneshwar singh के ही अंडर में काम करने वाला एक ऑफिसर, उसने उस इंस्पेक्टर को पे कर दिया पैसा, बचने के लिए कहीं रिकॉर्ड पर ना आ जाए। तो gyaneshwar singh सरकारी काम से गुजरात गए थे और मुंबई से कॉल गर्ल मंगाकर तीन रात वहां होटल में ठहरे थे। एक आईपीएस ऑफिसर, एक एनसीबी चीफ ऐसी हरकतें कर रहा है सरकारी दौरे पर जाकर, तो ये भी एक गंभीर समस्या है।
राइट, मतलब एक सरकारी ऑफिसर जो कि सेंट्रल एजेंसी है, एनसीबी कोई ऐसे नहीं है कि हम यहाँ पे किसी पुलिस थाने की बात कर रहे हैं, सेंट्रल एजेंसी जिसके ऊपर पूरा विश्वास किया जाता है, जैसे कि cbi है, ईडी है, वैसे ही एनसीबी है, नारकोटिक कंट्रोल ब्यूरो, जहां पे समीर वानखेड़े जैसे ईमानदार ऑफिसर ने भी काम किया है। उन्हीं का डीडीजी, डिप्टी डायरेक्टर जनरल, यानी कि जो एनसीबी का बॉस होता है उसका सेकंड बॉस जिसे कह सकते हैं, डीजी होता है डायरेक्टर जनरल, ये है उनसे एक स्टेप नीचे डीडीजी, डिप्टी डायरेक्टर जनरल, यानी कि इन्होंने अपने कर्तव्य का वहां पालन नहीं किया, यानी कि वो 3000 किलो ड्रग्स अगर वो जलाई नहीं गई, वो डिस्ट्रॉय नहीं की गई, तो वो भारत में, पहली बात तो उसकी कीमत I think 20,000 crore भी मैंने मेरे ख्याल से कम लिखे होंगे, इससे ज्यादा की कीमत होगी। तो वो अगर भारत में पहुंच गई होगी और वो किन-किन चीजों में मिला के किन-किन को बेची जा रही होगी, चाहे वो पंजाब हो, महाराष्ट्र हो, कहीं पे भी कोई भी हो, तो वो कितना खतरनाक है अपने आप में। और मैं ये मैंने जैसे लिखा भी हुआ है कि amit shah जी ने जांच के आदेश दिए, आपने कहां-कहां पे ये इंफॉर्मेशन भेजी है और जो भेजी है वहां पे क्या उन्होंने रिसीविंग ली है और आगे उनका क्या स्टेप्स हैं, वो प्लीज हमें बताइए।
मैंने सारी इंफॉर्मेशन पीएमओ के पोर्टल पर, होम मिनिस्ट्री में, सीवीसी, cbi और एनसीबी के जितने भी बड़े ऑफिसर होते हैं उनको सबको राइटिंग में मैंने दी हुई है, मेल के जरिए और स्पीड पोस्ट के जरिए भी मैंने जो है सारी इंफॉर्मेशन उनको पास कर दी है कि आपका एक ऑफिसर ऐसी ऐसी हरकत कर रहा है। उसमें से सीवीसी की तरफ से मुझे कई जवाब आए हैं, स्पीड पोस्ट के ज़रिए भी आए हैं और मेल के ज़रिए भी आए हैं कि उन्होंने हमारी जो शिकायत है या इंफॉर्मेशन है, जो कुछ भी है, उसको उन्होंने नॉलेज में लिया है और उस पर वो इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं। मेरी पहले तो उन्होंने मेरा वेरिफिकेशन मांगा है कि क्या मैंने ही कंप्लेंट किया है, तो मैंने वो बातें उनको बता दी हैं, मैंने अपनी डिटेल उनको भेज दी है कि हाँ मैंने ही कंफर्म, मैंने उनको कंफर्म किया कि मैंने ही कंप्लेंट की है। और मैंने ये भी बोला कि मैं एनी टाइम दिल्ली आकर या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए मैं अपना स्टेटमेंट देने के लिए तैयार हूँ, या मेरे पास जो भी सबूत होंगे या जो इन्फॉर्मेशन होगी मैं कभी भी एनी टाइम प्रेजेंट हूँ देने के लिए। तो वहाँ पर भी इन्वेस्टिगेशन चालू हो गई है।
आप कह रहे हैं वहाँ पर भी, तो आप स-, होम मिनिस्ट्री सेंट्रल एजेंसी की बात कर रहे हैं, क-, कहाँ की बात कर रहे हैं?
इसमें ऐसा होता है, डिपार्टमेंट है मेन सीवीसी, क्योंकि ये गवर्नमेंट ऑफिसर है, सीवीसी जो होता है, सतर्कता आयोग होता है, वो लोग जांच करते हैं। तो होम मिनिस्ट्री से मैसेज आया मुझे कि हमारी कंप्लेंट सीवीसी को फॉरवर्ड कर दी है, cbi से आया वहाँ फॉरवर्ड कर दी है, पीएमओ से आया कि मेरी कंप्लेंट जो कंप्लेंट या इंफॉर्मेशन जो है सीवीसी को फॉरवर्ड कर दी है।
ओके,
सारी सारी जो शिकायत है या इंफॉर्मेशन है वो एक जगह केंद्रित हो गई है सीवीसी में।
राइट। और सीबीसी एनसीबी से कनेक्टेड नहीं है। और मैं ये सवाल इसलिए पूछ रहा हूं, कहीं इस चीज को इसमें दखल देने की gyaneshwar singh के द्वारा कोई कोशिश तो नहीं की जाए, क्योंकि अगर जब ये बताया जाता है कि shahrukh khan की हेल्प की gyaneshwar singh ने, जैसे कि इल्जाम लगाए जा रहे हैं, अ, समीर वानखेड़े के द्वारा भी, और कोर्ट में भी एक सैम है उसने भी बताया था कि, अ, shahrukh khan ने पैसे दिए थे ज्ञानेश्वर को, तो अगर इन्फ्लुएंस है gyaneshwar singh का तो क्या वो अफेक्ट हो सकती है?
बिल्कुल अफेक्ट हो सकती है। जैसा आपने बताया कि सैम ने बताया है कि 9 लाख रुपए उस दिन एनसीबी ऑफिस से शा-, shahrukh khan ने gyaneshwar singh को दिया था। ये भी मैंने भी लिखा है, आपको भी मालूम होगा कि gyaneshwar singh ने, shahrukh khan ने gyaneshwar singh से दिल्ली ऑफिस में मुलाकात भी की थी। तो सीधी सी बात है, shahrukh khan इससे कनेक्टेड है और अपने हिसाब से, अपने पावर के हिसाब से वो इसको अफेक्ट करेगा, उसको प्रभावित करेगा केस को, और उसी बेस पे gyaneshwar singh खेल रहे हैं अपने हिसाब से। और gyaneshwar singh इतना मूर्ख आईपीएस है कि उसको ये सब करना भी नहीं आता है। अभी मैंने सिर्फ परमिता भौमिक की कहानी निकाली है। जैसे मैंने बताया कि मैंने 3 जगह के वो डिस्पोजल की मतलब कहानी लिखी है, बाद में मालूम पड़ा कि इंदौर में भी ऐसा किया है।
अच्छा। हम्म।
वैसे अभी एक और मालूम पड़ा है कि ये और एक जगह सरकारी दौरे पर गया था, वहाँ दूसरी कॉल गर्ल को यूज़ किया इसने। वो मैं डिटेल निकाल रहा हूँ और लिखूँगा। अभी मैंने उसको मूर्ख क्यों बोला? मूर्ख इसलिए बोला कि मेरी कंप्लेंट पे मुझे एक मेल आया जिसपे कपिल की साइन है। कपिल ने मेरा वेरिफिकेशन मांगा है भाई आपने कंप्लेंट की है क्या? तो वो तो प्रोसीजर है।
कपिल कौन है?
कपिल भी एक एनसीबी के ऑफिसर हैं, उनका पूरा नाम है सौरभ कपिल, एसपी हैं वो,
अच्छा। अच्छा, सब ओके।
एसपी हैं। लेकिन मैंने जि, जितनी भी इंफॉर्मेशन पास की है उसमें तीन करेक्टर हैं, एक gyaneshwar singh, दूसरे कपिल और एक तीसरे जो मुंबई में एनसीबी के चीफ हैं संजय कुमार सिंह। तो मुझे सौरभ कपिल की तरफ से एक मेल आया कि ये जो मैंने इंफॉर्मेशन उनको दी है ये मैंने ही दी है क्या, ऐसा एक लेटर तैयार किया गया है कपिल की तरफ से। लेकिन उस लेटर को gyaneshwar singh ने अपने मेल आईडी से मुझे भेजा है।
<laughs> अच्छा।
हाँ, इसीलिए मैंने इतने बड़े अफसर को मूर्ख बोला कि उसको ऐसा भी नहीं मतलब करना चाहिए। अ, सोचा कि मैं ऐसा बुद्धू होगा, ऐसा वैसा रिपोर्टर होगा। gyaneshwar singh ने अपने, अपनी मेल आईडी से वो लेटर भेज दिया और मेरे से इंफॉर्मेशन मांग रहा है कि तुम्हारे पास जो प्रूफ है वो दे दो, जो भी सबूत है हमको दे दो, अपने बारे में डिटेल बताओ, और नहीं तो हम ये लेटर खारिज कर देंगे।
अच्छा।
तो मैंने इस और इसमें एक और बड़ी बात की, जो कपिल जिसने लेटर जो तैयार किया है, कपिल का ट्रांसफर 1 मार्च को हो गया है।
हुँ।
और कपिल ने लेटर ये 3 मार्च को मुझे जो है लेटर भेजा है, लेकिन मेरे पास इस बात के रिकॉर्ड हैं, प्रमाण हैं मौजूद कि कपिल का ट्रांसफर 1 मार्च को ऑन रिकॉर्ड हो गया है।
ओके, तो वो वहाँ पे है ही नहीं।
तो जिसका ट्रांसफर हो गया है वो लेटर बना रहा है, और जो आरोपी है जिसके ऊपर मैं इतने बड़े-बड़े आरोप लगा रहा हूँ, वो ऑफिसर मेरे से इंफॉर्मेशन मांग रहा है, अपने मेल आईडी से वो लेटर को भेज रहा है। तो दिल्ली में क्या चल रहा है, कैसे चल रहा है, कैसे कैसे आईपीएस लोग हैं, लोग जाके मतलब अय्याशी कर रहे हैं होटलों में और 3000 किलो ड्रग्स गायब कर रहे हैं या अटेंडेंस गलत लगा रहे हैं, तो कुछ भी हो रहा है एनसीबी में।
अच्छा, एक चीज़ मैं यहाँ पे अ, जानना चाहूँगा और ये दर्शकों को भी बताना चाहूँगा। जैसे आपने बताया कि आपसे सबूत माँगे जा रहे हैं, आपसे सारे प्रूफ माँगे जा रहे हैं। ऐसा आपको याद होगा sushant singh rajput का केस हुआ था, दिशा सालियान का केस हुआ था 2020 में।
उस टाइम पे भी चाहे वो मुंबई पुलिस हो या फिर कुछ लोग यूट्यूब पर वीडियो बनाने आए थे, जो वकील बन के आए थे और उन लोगों ने कहा था कि आप सारी इन्फॉर्मेशन हमें भेजिए और पुलिस ने भी कहा था कि हमें भेजिए। बाद में जो इन्फॉर्मेशन भेजी गई, उनके ऊपर ना तो कोई एक्शन लिया गया और उन लोगों पर भी बाद में ऐसा दबाव पड़ा कि उन लोगों ने अपनी जो थी, जो भी जानकारी दी थी या अपना विटनेस जो भी थे, उन्होंने अपनी बात से पलट गए थे। यानी कि क्या उनको क्या उनको कोई धमकी दी गई थी? क्या पुलिस के द्वारा या किसी और गुंडों के द्वारा क्या धमकी दी गई थी? तो क्या आपको लगता है ये आपसे इन्फॉर्मेशन इसलिए निकाली जा रही थी कि आपको वेरीफाई करके आप तक पहुँचा जा सके पहले और उसके बाद जो धमकी का खेल है वो खेला जा सके?
यस, मैंने फ़ोन पर भी दिल्ली में एनसीबी डिपार्टमेंट में बात की, तो वहाँ सबसे पहले मेरा मेरा परिचय पूछा गया, मेरे घर का पता पूछा गया, ये भी बोला गया कि अपना आधार कार्ड जो है भेजो। और हमेशा थ्रेट तो रहता है, इसमें हो सकता है gyaneshwar singh की चाल हो कि वो मुझे वहाँ बुलाएँ और अपने हिसाब से जो भी उनका तरीका होगा उस हिसाब से थ्रेट करें, उस हिसाब से मैनेज करने की कोशिश करें। सबसे पहले दिमाग में लोगों के आता है मैनेज, जैसे shahrukh khan सबको मैनेज कर रहा है पैसा देके, वो मुझे भी मैनेज करवा लेंगे, ये कर लेंगे, वो कर लेंगे, उनकी साजिश होगी।
ओके। अच्छा अ, shahrukh khan के बारे में सैम ने तो बोला था कि 9 लाख दिए थे, वो न्यूज़ में भी था सर, हर चीज़ थी। अब gyaneshwar singh को और क्या-क्या कुछ बेनिफिट दिए गए हैं या फिर जो उनके साथ कोई ऑफिसर थे, ऐसा भी सुनने में आया है कि उन लोगों ने कुछ प्रॉपर्टीज़ वगैरह ली हैं, कोई और कनेक्शन जो आप हमें बता सकें?
इसमें तो नहीं बताना चाहिए था, लेकिन मैं बता देता हूँ कि दूसरे जो कैरेक्टर हैं इसमें वो भी आईपीएस ही हैं, संजय कुमार सिंह। उन्होंने नवी मुंबई में एक बहुत बड़ी प्रॉपर्टी खरीदी है और कुछ और करोड़ रुपए दूसरे तरीके से खर्च किया है। एक महीने के अंदर उन्होंने 2 करोड़ रुपया, 3 करोड़ रुपया, तो उसकी भी इंफॉर्मेशन मैंने सीवीसी, पीएमओ, होम मिनिस्ट्री और cbi सबको दे दी है। मैं अगले 1-2 दिन में वो खबर भी लिखूँगा, पब्लिश करूँगा।
अच्छा। मतलब कि जो इल्ज़ाम लगाए जा रहे थे समीर वानखेड़े पर कि भैया ये एक्सटॉर्ट करता है मनी, ये वहाँ पे समीर वानखेड़े के पास से कुछ मिला नहीं, तो उनके डायपर्स का, बच्चों के और चीज़ों का उनके बारे में पूछने लगे।
इसमें
लेकिन यहाँ पे आप बता रहे हैं, जो लोग इल्ज़ाम लगा रहे थे, अपने आप को विटनेस बता रहे थे, वही लोग करोड़ों रुपए खाए बैठे हैं, आप ये कह रहे हैं।
इसमें एक और बंदा है सौरभ कपिल, उसके बारे में तो बड़ा खुलासा होगा कि उसने कितना करोड़ रुपए एनसीबी से कमाया है और कहाँ पर सेब का बागान खरीदा उसने, वो भी मैं एक्सपोज करूँगा।
अच्छा।
मतलब कि आपने इंफॉर्मेशन दी सेंट्रल एजेंसियों को भी, पीएमओ ऑफिस हर जगह पे दी और वहाँ से का उन्होंने कहा है कि हमने फॉरवर्ड कर दिया है और ऐसा भी सुनने में आया कि कार्रवाई भी मतलब कि फाइल एक तरीके से खुल चुकी है। तो आपको क्या वहाँ पर दिल्ली या फिर जो सीवीसी जो एजेंसीज़ हैं, उनके द्वारा क्या आपको बुलाया गया है दिल्ली में या फिर क्या आगे का प्रोसेस क्या है?
यस यस वहाँ से मुझे एक फाइनली मेल आया है कि मेरी जो कंप्लेंट्स है उन्होंने उसको एक्नॉलेज किया है और उस पर वो काम कर रहे हैं, बड़ी जल्दी वो मुझसे कांटेक्ट करेंगे आगे।
ओके, तो अभी मतलब अभी आप नहीं जा रहे हैं और मैं समझ सकता हूँ कि आपकी हम भी ज़्यादा आइडेंटिटी में नहीं जाएँगे और ऑब्वियसली इसलिए जो लोग सोच रहे होंगे कि भैया कौन बोल रहे हैं, मैंने ब स्टार्टिंग से देख लेना, जो बाद में जुड़े हैं उन लोगों को पता चल जाएगा कि वो अपना न्यूज़ पोर्टल भी है इनका और वहाँ पर भी खबर लिखते हैं, तो आप लोगों से भी निवेदन है वहाँ पे जाएँ आप और देखें ज़रूर। इस वीडियो को सब लोगों के साथ शेयर ज़रूर करें क्योंकि आपको पता है कि जो मेन स्ट्रीम मीडिया का क्या होता है। मेन स्ट्रीम मीडिया को एक तरीके से ऑफ कोर्स बिज़नेस है, सबको पैसे कमाने हैं, लोगों को तनख्वाह भी देनी है, लेकिन यहाँ पे ये नहीं दिखाया जाएगा क्योंकि कुछ लोगों को पैसों से मुँह बंद करवा दिया जाता है। जब करोड़ों रुपए ऐसे लोगों को मिल रहे हैं, तो 1 आध करोड़, 10 करोड़, 5 करोड़ अगर न्यूज़ एजेंसियों को भी दे देंगे, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। तो I think यहाँ पे सब लोगों का फ़र्ज़ बनता है कि वीडियो को शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा। पिछली वीडियो भी जो हमने की थी उसमें वो चीज़ें बताई थी, gyaneshwar singh के बारे में जो अभी अ, इन्हीं के पोर्टल से लेके हमने वो दिखाई थी आप लोगों को, तो वो भी काफ़ी लोगों ने देखा, आप लोगों ने शेयर भी किया। तो मैं आप लोगों से निवेदन करूँगा जितने लोग भी बाद में जुड़े वो स्टार्टिंग से एंड तक देखें इस वीडियो को और फेसबुक ग्रुप्स में, व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे, Twitter पे, जहाँ भी हो सके आप वीडियो को शेयर ज़रूर करें, क्योंकि जब तक जनता तक ये चीज़ें नहीं पहुंचेगी, ये उजागर नहीं होगी चीज़ें। बाकी की चीज़ें अ, जो salman khan के घर पे किसी ने गोली चला दी, मुंबई पुलिस ऐसी एक्टिव हो गई, क्राइम ब्रांच 48 आवर्स के अंदर-अंदर गुजरात से पकड़ के ले आए, जहाँ तक कि उन्होंने कोई क्लू तक नहीं छोड़ा था, तब भी पकड़ लाए। और sushant singh rajput, दिशा सालियान और जिया खान, उनमें इनके पास कोई सबूत ही नहीं थे। एनीवे, उसमें हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएँगे, लेकिन अ, भाई आपसे एक और सवाल है मेरा, क्या आपको किसी तरीके के थ्रेट्स आए हैं?
जी।
ये सब चीज़ें आपने आपने बताया कि आप क्राइम रिपोर्टर रहे हैं, 30 साल से आप काम कर रहे हैं, अलग-अलग अखबारों के लिए भी आपने काम किया है, तो थ्रेट्स कुछ आए हैं आपको अभी तक?
पहले तो बहुत थ्रेट्स हैं, इसलिए मैं थोड़ा अपने आप को रिजर्व रखता हूँ, हमेशा भी है। और अंडरवर्ल्ड से भी आते हैं, लोकल क्रिमिनल से भी आते हैं और पॉलिटिशियन से बहुत ज़्यादा आते हैं। जब पॉलिटिशियन के बारे में लिखता हूँ मैं तो उनके यहाँ से तो ज़रूर आता है थ्रेट।
और एक हमारे मुंबई में आईपीएस हैं देवेंद्र भारती करके, इसमें वो मुंबई के स्पेशल पुलिस कमिश्नर हैं, उन्होंने पूरी कोशिश कर ली है मुझे किसी भी मैटर में अरेस्ट करने की, बदनाम करने की, लेकिन अभी तक सफल नहीं हो पाए हैं।
अच्छा।
अब इस मैटर में, gyaneshwar singh के मैटर में फिलहाल इस तरीके का तो थ्रेट नहीं आया है, लेकिन gyaneshwar singh ने अपनी चाल चली है लेटर भेजकर मेरा, अ, मेरी पहचान निकालने की, मुझसे मिलने की या जो भी है।
हुँ। ओके। तो मतलब बाकी मामलों में आए हैं, लेकिन अभी इस मामले में अभी तक नहीं आए।
बहुत
उन्होंने कोशिश की लेकिन अभी तक नहीं है।
जी, जी।
तो देखो, सबसे पहले तो हम यही कहेंगे कि आप सेफ रहें और इ- यहाँ पे इस चैनल पे हमने ऐसे और भी कई खुलासे किए हैं और हम सब कई को कहते हैं कि यहाँ तक कि मेरे ऊपर भी salman khan ने केस किया था एक केस में तो। चाहे वो केतन कक्कड़ जी को बुलाया था, आप जानते होंगे कि जो salman khan के वो फार्म हाउस साथ में था और वहाँ पे गेट लगा दिया, वो केस आपने फ़ॉलो किया होगा ज़रूर। उस केस में और भी कई लोगों को हमने यहाँ पे बुलाया है जो अपनी बिना आइडेंटिटी बताए उन्होंने अपनी बातें रखी हैं और हम इसलिए कहते हैं कि आप आके जिन लोगों के पास भी ऐसी चीज़ें होती हैं, जानकारी होती है, वो यहाँ आके रख सकते हैं।
यस, यस।
अ, बाकी थ्रेट्स हमें भी आते हैं, लेकिन आपसे हम यही कहेंगे कि प्लीज़ अपना ध्यान रखिए, सारी सेफ्टी का अपना ध्यान रखिए, जो भी चीज़ें क्योंकि अब जिन लोगों की बात कर रहे हैं और उनके साथ बॉलीवुड के क्या-क्या कनेक्शन है, तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। आईपीएस बैच के ऑफिसर रहे हैं, ये पर्सनल सेक्रेटरी भी रह चुके हैं, आपको पता होगा किसके?
जायसवाल के रहे हैं और श-, शुक्ला जी के, तो न्यूज़ 24 के मालिक हैं ना।
बिल्कुल, शुक्ला जी और शुक्ला जी और shahrukh khan का क्या संबंध है, ये भी आप जानते हैं।
जी। shahrukh khan का इन्वेस्टमेंट था न्यूज़ 24 में, शेयर्स थे उनके, बाद में उन्होंने विड्रॉ कर लिए, ले लिए वापस।
शुक अ, शुक्ला जी की ही कॉल पे हुँ।
और एक ये भी, एक, एक सब कुछ भूल कर ये भी, अ, लोगों को पता करना चाहिए कि जो कॉल गर्ल मुंबई से गुजरात gyaneshwar singh के पास गई थी, वो पहले कहाँ काम करती थी।
राइट।
इसी एक पॉइंट पर सारी बातें क्लियर हो जाएँगी। लोगों को पता करना चाहिए वो कहाँ काम करती थी, किस फिल्म प्रोडक्शन में काम करती थी।
ओके। हाँ, तो इसलिए वो कनेक्शन की मैं बात कर रहा हूँ। शुक्ला जी के ही फ़ोन पे ऐसी खबर भी आई थी कि जब shahrukh khan को 2 बार कपड़े उतरवाए गए थे यूएस में, तो उन्हीं के कॉल पे उनको छोड़ा गया था। ऐसी कोई बातें कनेक्शन जो है वो लोगों से छुपे हुए नहीं है। यहाँ तक शुक्ला जी ने तो इंटरव्यू किया था खुद शाहरुख का 1995 की बात है I think या 7 की बात है।
यस, यस, राजीव, राजीव शुक्ला।
यस यस राजीव शुक्ला ने इंटरफियर किया था और उनको हेल्प की थी वहाँ पर।
हुँ। हाँ, तो इन उनका इंटरव्यू भी है एक डीडी न्यूज़ था, किस पे था वो वो भी लोगों ने देखा है। तो सारी जानकारी ये सारी चीज़ें हमने एक वीडियो में भी बना के लोगों को बताई थी, सारे कनेक्शन यहाँ पे समझाए थे कि कैसे लिंक वहाँ पे हो रहे थे और shahrukh khan वहाँ पे गया था। तो इसलिए आप भी अपना सेफ्टी का पूरा-पूरा ध्यान रखिए। आप और चीज़ें भी उन लोगों का खुलासा भी करने वाले हैं, वो भी हम दर्शकों तक लेके आएँगे। मुझे भी थ्रेट्स आते रहते हैं, वीडियो को चैनल को भी कई बार बंद करवाने की कोशिश की, लेकिन कम से कम हम Twitter हुआ, फेसबुक हुआ, जहाँ भी हुआ, हम कोशिश करेंगे कि आपकी जो भी आप पब्लिश करते हैं, जो चीज़ें हैं, वो यहाँ पे लाके और लोगों के सामने दिखा सकें। एक और क्वेश्चन मेरा यहाँ पे है, उससे पहले हम कंक्लूड करें। क्या इसमें और भी बॉलीवुड के लोग शामिल हैं जो एक कनेक्शन यहाँ पे बता रहे हैं आप?
मेरे इन्वेस्टिगेशन में तो अभी तक तो नहीं आया, मैंने उधर ध्यान नहीं दिया। अब अभी आपने मेरे दिमाग में डाला है तो मैं उस पर ज़रूर गौर करूँगा।
मैं आपको बताता हूँ ये क्वेश्चन मैंने आपसे क्यों पूछा है, क्योंकि जब चैट सामने आई थी आर्यन खान की, उसमें ये बताया जा रहा था कि इसमें बहुत सारे बॉलीवुड के नेपो किड्स भी इन्वॉल्व हैं और अगर उस पे आगे कार्रवाई होती, तो पूरा बॉलीवुड नंगा हो जाता एक तरीके से।
जी।
इसलिए मैंने पूछा आपसे।
जैसे दो चीज़ें हैं, पूर जैसे ड्रग्स का मैटर है तो मैं ये दावा कर रहा हूँ, मेरी आवाज़ अगर लोग सुन रहे हैं तो मैं ये दावा करता हूँ बॉलीवुड का हर एक्टर, हर एक्ट्रेस ड्रग्स लेती है।
हुँ।
बॉलीवुड का हर एक्टर, हर एक्ट्रेस क्रिकेट में बैटिंग करती है, यानी सट्टेबाजी। ये तो सब करते हैं और ये बात सबकी, सबको मालूम है और ओपन है।
अच्छा।
सिर्फ मैं कहने की हिम्मत कर रहा हूँ।
ओके। तो उनके लिए तो एक तरीके से ये सट्टेबाज़ी एक गेम सा हो गया ना, क्योंकि पैसों के लिए तो नहीं करते होंगे, पैसा तो इतना इनके पास इधर वो आता ही रहता है, तो ये एक तरीके से हॉबी के तौर पे करते हैं, कैसे?
हॉबी के तौर पे भी करते हैं और पैसा भी आता है ना। जी, आपको याद होगा कि वो दारा सिंह का बेटा बिंदु दारा सिंह अरेस्ट हुआ था।
हाँ। बिल्कुल।
और अभी बहुत से नाम ले सकता हूं मैं उस समय, और बड़ी बात ये भी बता दूं आपको कि उसमें भी मेरा बहुत बड़ा इन्वेस्टिगेशन था जब ये बिंदु अरेस्ट हुआ था, मयप्पन अरेस्ट हुआ था। वो फिर कभी उस पर बात करेंगे क्योंकि थोड़ा चेंज हो जाएगा।
हुँ, हुँ। हाँ, नहीं इसमें बिल्कुल मैं समझ गया आपकी बात क्योंकि उसमें चाहते हैं जब उसपे फ़ोकस करें तो डिटेल में बात करेंगे, नहीं तो अभी सारा मिक्स हो जाएगा।
यस,
हुँ।
इसमें तो आपको दिखा होगा जो चैटिंग समीर वानखेड़े जी ने हाई कोर्ट को सबमिट की थी, उसमें वो चंकी पांडे की बेटी अनन्या पांडे का नाम आया था और आर्यन खान तो इंटरनेशनल उसका सिंडिकेट का हिस्सा बन गया था, ऐसा बताया गया था, ऐसी, ऐसी जानकारी सामने आई थी।
हुँ। बिल्कुल। ऐसा चैट्स में था, बिल्कुल चैट्स में था। हुँ।
हाँ, और वो एक मोटी है वो भारती सिंह, वो अरेस्ट भी हो गई थी इसमें। और sushant singh rajput वाले मैटर में भी ड्रग्स का ही एक मतलब मतलब सामने आया था, सामने आई थी बात।
गांजा में उनके उसमें। बिल्कुल।
तो बॉलीवुड के सारे लोग, सारे सबकी बात कर रहा हूं, अगर किसी को मेरे ऊपर डिफामेशन का केस करना है तो कर सकता है, लेकिन मैं दावा कर रहा हूं कि सब लोग ड्रग्स लेते हैं और सब सबके सब क्रिकेट बैटिंग करते हैं।
अच्छा। मतलब आप 100% कह रहे हैं, 99.9 पे भी नहीं जा रहे हैं।
हंड्रेड परसेंट कर रहा हूं, सिर्फ मुझे बच्चन फैमिली की तरफ से कोई ऐसी ऐसा इनपुट नहीं मिला है, बाकी आप सबकी बात कर रहा हूं मैं। अगर कोई आ, मेरे ऊपर दावा करता है तो मैं प्रूव करके दे दूंगा, भैया अपना नाम बताए, वो बोले कि मैं नहीं करता तो मैं फिर उससे देख लूंगा उसका केस और फिर इन्वेस्टिगेट करके दे दूंगा, बेटा तुम क्या क्या करते हो।
हम्म, तो ये मतलब ये दुबई-उबई जाना होता है ज़्यादातर और बाकी के बिल्कुल ये अली भाई हैं पाकिस्तान से हमारे जो लिख रहे हैं, तो वहाँ जाते हैं ये सब, तो सारा कनेक्शन मतलब वही है।
बिल्कुल बिल्कुल वही बात है।
ओके, तो चलिए इसमें अब और डिटेल में नहीं जाएँगे, लेकिन अ, मैं बस इतना ही कहूँगा फिर अंत में कि प्लीज़ आप अपना ध्यान रखिए एक तो, और सब लोग की दुआएँ हैं, आपने इतने करेज के साथ आप बाहर आके बोल रहे हैं। अब लोगों की बात है कि वो इसको वीडियो को कहाँ तक पहुँचाते हैं, कितने लोगों तक पहुँचाते हैं। हमारे यहाँ पे 3 साढ़े तीन लाख लोग जुड़े हुए हैं यूट्यूब पे, तो कोशिश यही होगी कि कम से कम 3-4 लाख लोगों तक तो जाए, और अगर इतने सारे लोग शेयर करेंगे 5-10 लोगों को, तो और भी आगे पहुंचे आपकी बात। और जो ये सिस्टम है उसको चेंज करने की शुरुआत तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं बीजेपी ने की थी, अभी थोड़ा सा उसमें रुक गई है क्योंकि अभी चुनाव आ रहे हैं, वो रिस्क नहीं लेना चाहते होंगे। लेकिन ये चीजें आगे जानी चाहिए, चुनाव हो या ना हो, और जो भी चाहे वो सिस्टम में है, चाहे वो सेंट्रल एजेंसी में है, और उनको सजा जरूर मिलनी चाहिए।
जी
बिल्कुल। तो बहुत-बहुत धन्यवाद आपका आने के लिए, और आपको फिर से बुलाएँगे क्योंकि अभी हम पीछे भी बात कर रहे थे, बहुत सारी चीजें हैं जो लोगों के सामने आनी जरूरी हैं और वो अ, एक्सपोज होने भी जरूरी है लोग। बट आने के लिए और ये सारी जानकारी शेयर करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
thank you sir.
Thank you so much. तो आप सब लोगों से भी मेरा यही निवेदन है कि प्लीज इस वीडियो को आप लोग सब लोगों के साथ शेयर ज़रूर करें। जितने भी लोग अभी देख रहे हैं, कम से कम हमारे जो रेगुलर व्यूअर्स हैं, 5-10 लोगों के साथ तो आप कर ही सकते हैं ना इन इसको शेयर। इतना तो हम आपको बोल ही सकते हैं। वैसे भी हमारा यूट्यूब चैनल आपको पता है कि अभी शैडो बैन हो रखा है, इसको लोगों ने रिपोर्ट कर करके ज़्यादा लोगों तक जाती नहीं है अभी वीडियो, आपने देखा होगा 20-30 हज़ार बस मुश्किल से पहुंचती है। इसलिए आप लोगों का फ़र्ज़ है कि जितनी भी वीडियो आप लोग देखते हैं, हम कोई बैठ के कहानियाँ तो बनाते नहीं हैं, जो चीज़ें हैं वो आप लोगों तक पहुँचाए। प्लीज़ सारी वीडियोज़ को आप लोग शेयर करें। पैसे-वैसे का लोभ है नहीं हमें, आप लोगों को पता ही है ना, हम किसी से माँगते हैं यहाँ पे बैठ के। इसलिए जो जानकारी आप तक पहुँचाई जाती है, आप कोशिश कीजिए वो आगे फॉरवर्ड ज़रूर करें। आगे वो लोग देखेंगे, फॉरवर्ड करेंगे, वो कोई बात नहीं, लेकिन आप उस वीडियो को वीडियोज़ को देखें पूरा और आगे शेयर ज़रूर करें। मेरी आप लोगों से यही निवेदन है। जो लोग पहली बार हमें देख रहे होंगे और वो चैनल पे जाके बाकी वीडियो देखेंगे, आपको पता चल जाएगा कि सारी जो वीडियोज़ होती हैं जानकारी के साथ होती है। फिलहाल इनके आइडेंटिटी की मैं ज़्यादा उसमें नहीं जा सकता, डिटेल में आपको नहीं बता सकता, लेकिन जो इन्फॉर्मेशन ये लेके आए हैं, दावा कर रहे हैं कि इनके पास सारी चीज़ें मौजूद हैं और अगर मौजूद नहीं है तो ये हवा में तीर चला के सेंट्रल एजेंसियों को, पीएमओ को, हर उस एजेंसी के पास ऐसे ही नहीं भेजते कि भैया इस बंदे ने ये ये चीज़ें की, और वो भी किस पे इल्ज़ाम लगाना, डीडीजी एनसीबी के। तो इनके पास इंफॉर्मेशन है, अगर ये दावा कर रहे हैं तो ये लोगों तक जरूर जानी चाहिए। तो आप लोगों से निवेदन है, प्लीज वीडियो को शेयर जरूर करें। अम, समीर वानखेड़े जी, देखो समीर वानखेड़े जी पर कैसे इल्जाम लगाए गए थे आप लोगों ने देखे भी थे, लेकिन अब चीजें सामने हो रही हैं। ये बादल जो आ गए थे वो छट रहे हैं, अभी पता चल रहा है कि कैसे उनको फंसाने की कोशिश की थी, क्योंकि जो लोग इल्जाम लगा रहे थे वही उन्हीं के पैर कैसे धसे हुए हैं इन चीजों में। अनिल जी, I know, Anil ji भी यही कह रहे हैं, नोटिफिकेशंस भी नहीं जा रहे हैं लोगों के पास, क्योंकि यूट्यूब की तरफ से ही क्या हो रखा है मुझे नहीं पता है, नोटिफिकेशन नहीं जा रहे हैं आप लोगों में से कितने लोगों के पास। तो प्लीज आप लोगों से मेरा एक निवेदन है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जहां पे वीडियो पूरी दिखाई देगी उसके नीचे ही आप देखेंगे टेलीग्राम का लिंक भी आपको मिल जाएगा, या फिर कमेंट में भी मिल जाएगा। उस लिंक पे क्लिक करके आप Telegram channel ज्वाइन कर लें हमारा, क्योंकि जब भी मैं वीडियो करता हूं या लाइव जाता हूं मैं वहां पे लिंक जरूर शेयर करता हूं, तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। अब कई लोग कहेंगे भाई टेलीग्राम तो हमारे पास है नहीं। व्हाट्सएप से ज्यादा सेफ टेलीग्राम है। व्हाट्सएप पे भी आप जो कर रहे हैं ना इनक्रिप्शन, उसका कोई भरोसा नहीं है। टेलीग्राम ये यूएस से बेस्ड नहीं है, यूरोप बेस्ड है, और अब तक का सबसे सेफ टेलीग्राम है। उसमें आप मैसेजेस कर सकते हो और लाखों करोड़ों इंडियंस ने भी टेलीग्राम को डाउनलोड कर रखा। अगर आपने नहीं किया तो प्लीज कर लें, और फिर उसके बाद उस लिंक पे क्लिक करें और आप लोग ज्वाइन जरूर करें ताकि वहां से नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके।
फेसबुक पे कुछ लोगों को नोटिफिकेशन आ आ रहा है, कुछ लोगों को नहीं आ रहा है। salman khan के ऊपर भी अभी एक वीडियो की थी, कल मैंने डाली थी, जिन लोगों ने नहीं देखी वो चैनल पे जाएँ और ज़रूर देखें। एन के सूद जी ने वहाँ पे कई बातें बताई हैं, डिस्कस की हैं। और भी सोशल मीडिया पे जहाँ पे भी आप एक्टिव रहते हैं, वहाँ पे आपको यही सर्च करना है, the the sandeep phogat show या फिर phogat films, कुछ भी आप दोनों में सर्च करेंगे, संदीप फोगाट भी सर्च करेंगे आप तो आपको मिल जाएगा। आप गूगल पे भी सर्च करेंगे संदीप फोगाट, आपको सोशल मीडियाज के लिंक मिल जाएँगे, क्योंकि वहाँ पे संदीप फोगाट के नाम से कोई ऐसा दूसरा चैनल है नहीं, तो आपको वहीं पे मिलेगा, मेरा नाम मिल जाएगा, दिख जाएगा। वहाँ पे भी आप ज्वाइन ज़रूर करें। कम से कम हम लोग जो लोग आवाज़ उठाते हैं, ये आवाज़ और लोगों तक जानी चाहिए। आवाज़ को दबाया जा रहा है, लेकिन आप लोग हम लोग जैसे ही हैं जो इन चीज़ों को आगे शेयर कर सकते हैं। तो प्लीज़ आप लोगों से मेरा निवेदन है हाथ जोड़ के कि चीज़ों को शेयर करें, वीडियोस को शेयर ज़रूर करें आप लोग। तो अभी के लिए इतना ही कहूँगा, आप लोग अपना ध्यान रखिए, फिर से मिलेंगे। हो सकता है कल गौरव सर आए और बहुत सारी चीज़ों के बारे में हम बात करने वाले हैं। Gaurav Pradhan sir seven thirty के आसपास वो आएँगे, तो देखते हैं अगर वो उनको टाइम निकाल पाए तो चांसेस पूरे हैं। तो कल हम मिलेंगे लाइव सेवन थर्टी। अगर वो नहीं आ पाए तो हो सकता है कि मैं फिर दूसरे चीज़ों के बारे में बात करें। मैं कोशिश कर रहा हूँ आप डेली लाइव आएँगे, डेली लाइव आके हम बात करेंगे, आप लोगों के कमेंट्स भी लेंगे और जो भी टॉपिक्स होंगे उनके ऊपर चर्चा ज़रूर करेंगे। अभी के लिए इतना ही, अपना ध्यान रखिए, बहुत बहुत धन्यवाद आने के लिए, जुड़ने के लिए। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम। और कमेंट सेक्शन में अपने विचार ज़रूर लिखना इस वीडियो के बारे में आप लोगों को क्या लगता है। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।